एक मूवी जो कि बनी है रेट्रो टाइम की तरह, जो कि बनी है सिर्फ ओटीटी प्लेटफॉर्म के लिए, जो कि अपने काम से पूरा पूरा खड़ी उतरती है उस पर। monica o my darling जो कि एडेप्टेशन है 1989 में आई Japanese novel heart of Brutus की, जिसमें दिखाई दे रहे हैं राजकुमार राव, हुमा कुरैशी, radhikaapte, सिकंदर खेर, भगवती पेरुमल एंड सुकांत गोयल, जिसको डायरेक्ट किया बसंत माला ने, जो कि बहुत ही बेहतरीन राइटर हैं। उन्होंने बम्बई वेलवेट एंड रमन राघवन 2.0 जैसी मूवी लिखी है एंड मर्द को कभी दर्द नहीं होता जैसी मूवीज को डायरेक्ट किया है। अब आगे बात करते हैं मूवी कैसी है, क्या क्या है इस मूवी में और आपको देखनी चाहिए या नहीं। तो मूवी की स्टोरी शुरू होती है एक एक्सीडेंट से, जो कि कनेक्ट होती है सीधा क्लाइमैक्स में जाके। आगे ये मूवी कुछ साल आगे बढ़ती है, जिसमें एक कंपनी है जिसका नाम है यूनिकॉर्न, जो कि बनाती है रोबोट्स वगैरह, जिसमें काम करते दिखाई दे रहे हैं हुमा कुरैशी, राजकुमार राव, भगवती पेरुमल, जो कि बनाना चाहते हैं अपना करियर इस कंपनी में। एंड उनके साथ साथ उनके बॉस का बेटा जो कि चाहता है अपने बाप की सीट। अब ये तीनों बंदे जुड़े एक डोर से जिसका नाम है मोनिका। मोनिका जो कि प्ले कर रही है हुमा कुरैशी, वो उनको बताती कि उसके पास कुछ ऐसा है जिसकी वजह से उनकी पूरी जिंदगी खत्म हो जाएगी एक बार में ही, जिसकी वजह से ये तीनों मिलकर एक ऐसा प्लान बनाते हैं जिसमें सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। जिसके बाद आप लोगों को मूवी में मिलेगा एक ऐसा सरप्राइज जिसका आपने सोचा भी नहीं होगा। फिर मूवी में एंट्री होती है एसपी नायडू जो कि प्ले कर रही है radhikaapte, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा अलग लग रही है अपने बाकी रोल से। वो कुछ डिफरेंट और कुछ अच्छा करने की कोशिश कर रही है इस मूवी में, जो कि दिखाई दे रही है कूल पुलिस वाली के रोल में, जो कि मार रही है पंच लाइन्स। अब वापस आते मूवी स्टोरी, तो मूवी की स्टोरी में radhikaapte आई है उस फैले हुए रातों को समेटने, जिसके बाद बहुत सारे पोल खुलते हैं और कुछ मर्डर्स और होते हैं, जिसका सीधा सीधा शक जाता है राजकुमार राव पे। पर वो बच जाता है अपनी बॉस की वजह से, जो कि बनने वाला उसका कुछ दिन में ससुर, जिसकी वजह से किलर अब खुद से मारना चाहता है राजकुमार राव को, क्योंकि पुलिस उसको गिरफ्तार नहीं कर पाई है, उनको कोई सबूत नहीं मिला उसके खिलाफ। जिसके बाद राजकुमार राव अपने आप को बचाता है और इस फैले हुए रातों को भी समेटता है, जिसमें आप लोग देखोगे कौन किलर है, वो कैसे कनेक्ट है इन सबसे, जिसे देख के आप लोगों को बहुत मजा आने वाला है। अब बात करें मूवी के good points and bad point की, तो इसके गुड पॉइंट में आता है इसकी स्टोरी। मूवी की स्टोरी एक उलझी हुई डोर की तरह, जिसे जितना सुलझाने जाओ उतनी गांठ पड़ती जाएगी। कुछ लोग इस मूवी में किलर को कैसे कर लेंगे, पर वो इस मूवी को छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि ये मूवी आप लोगों को आखिरी तक पकड़ के रखेगी। इस मूवी में बहुत सारे twist turn, suspense, thrill and comedy भी है, जो कि radhikaapte के आने से शुरू हो जाती है। एंड आखिरी में एक लाइफ लेसन भी है। ये मूवी आपको 90s का याद करवाती है, जिसमें इसके सिनेमैटिक सीन उस समय के लग भी रहे हैं। ये मूवी आपको उस समय में ले जाएगी जिस समय ऐसी मूवीज बनती थी। हालांकि इस मूवी का नाम भी एक पुराने गाने पे ही है। इस मूवी में राजकुमार और हुमा कुरैशी, सिकंदर खेर सबने अच्छा काम करा है इस मूवी में। एंड इस मूवी का क्लाइमैक्स जो कि लगेगा आपको एक चेरी ऑन the cake, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा अच्छा था। एंड इस मूवी को डायरेक्ट ओटीटी पे रिलीज करना जो कि बहुत ही अच्छा है, क्योंकि ये मूवी बनी हुई ओटीटी टाइप की है। तो वहीं पर शुरू करते हैं इस मूवी के बैड पॉइंट्स, जिसमें थोड़े और डार्क और बोल्ड सीन हो सकते हैं, क्योंकि ये मूवी सीरीज डायरेक्ट रिलीज हुई है netflix पे, जिसमें थोड़े से और ऐसे सीन देखने में मजा आ जाता, क्योंकि आजकल इतना चलता ही है ओटीटी पे। फिर आती है radhikaapte, जिन्होंने नो डाउट अच्छा काम करा है, पर उनकी कॉमेडी थोड़ी सी जबरदस्ती सी लगी। मे बी ये हो सकता है क्योंकि उन्होंने कुछ हटके नया ट्राई करने की कोशिश करी है इस मूवी में। उन्हें ऐसा कुछ करते हमने पहली बार देखा है। ज्यादातर वो गर्लफ्रेंड या वाइफ के रोल में दिखाई दी है अपनी मूवीज में। नो डाउट वो एक अच्छे एक्ट्रेस है, जिसका मेरा मानना है कि उसका बहुत ज्यादा यूज लिया जा सकता था, पर इस मूवी में उनके सीन भी लिमिटेड से ही हैं। फिर आती है इस मूवी में राजकुमार राव की गर्लफ्रेंड, जो कि थोड़ा सा इरिटेट भी करती है। फिर ये मूवी थोड़ा सा बोर करती है, पर उतना चल जाता है। अब बस आखिरी में यही कहना चाहूंगा कि मूवी मजेदार है, जिसके पास सब्सक्रिप्शन है netflix है, वो जाइए देखिए इस मूवी को। अगर देख लिए तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए आप लोगों को कैसी लगी ये movie. And please like subscribe. आज के लिए इतने ही, मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।